हेलो क्रिकेट फैन्स और आप सभी कहार बार फिरसे स्वादत है मिने चैनल लेट्स टॉक्रिकेट में तो वर्ल्ड टेस्ट चैंपिंशिप के वैसे टेस्ट क्रिकेट जो है वो और भी जाबा कंपिटिटिव और इंट्रेस्टिन हो रहा है तो आज के इस वीडियो में बात क चैंगी ऑलए और इंडिया वर्सिस लियुए थे स्टिन आप सीरीज के बारे के बारे में तो चलिए वर्यू स्ट reflect करते हैं शबसेरे से ब हैसे में टियुए रॉबिज ने तो आच्छा पाड़ी खेला रविंद्र जाडेजा ने वी एक पड़िए और उसके वैसे इंडिया ने 297 रंस बनाए और उसके बाद जो है वेस्ट इंडीज 220 टू रंस पर अलाउट हो रहा अपने पहले इनिंस में और फिर जो है इंडिया के बल्लेवाजी आया तब फिर से केल रहूल को अच्छा स्टार्ट मिला लेकिन वो स्टार्ट कंवर्ट न क्योंकि बहुत ही अच्छे खिलारी हैं हम सभी जानते हैं फॉरेन जब कंट्रीज में उनका जो रिकॉर्ड है वो बहुत ही बहतरीन रहा है और फिर से उन्होंने एक और सेंचुरी बनाया इंडिया के बाहर खेलते हुए टेस्ट मैचेस में वहीं हनुमा विहारी जिनको एक मौका मिला था रोहिट शर्मा से पहले रवीचंद नश्विन के जगह भी आपके हस्ते हनुमा विहारी तो ठेलाय जया था उन्होंने भी बहुत अच्छा पारी खेला 93 रंस ना उन्होंने अपने आपको प्रूफ किया कि क्यों उनको टीम में जगह मिला अपने क्याप इंडिया के बोलर्स ने सामने जस्पेड बुमरा और इशान शर्मा ने कमाल बोलिंग किया इद बार फिर से जस्पेड बूमरा ने दिखाया कि वो वर्ल्ट के सबसे पहतरीन बोलर्स मेंसे एक हैं चाहें किसी भी फोर्माट में आप उन्हें खेला लिजए वाइट बायर हो या रेड़ बॉल क्रिकेट पांच उकेट लिया तल जस्प्रीक भुम्रा ने इस चांच रमा जुन्होंने पहले इनिंस में पांच उकेट लिया था उन्होंने भी नए बॉल के साथ दो केट लिया और इंडिया ने विस्ट इंडीस को सौ रन पर ही ऑल आउट किया और 318 जीट लिया एंडवे मैच काफी एक तरफा हो रहा जिसका उमीड इतना ज़ादा एक तरफा मैस नहीं था त्यूकि वेस्ट इंडीस अपने धर पर खेल रहा था अच्छा था सा टीम लद रहा था वेस्ट इस्ट लेकिन बहुत जादा ही एक तरफा हो रहा ये मैच तो एक ऐसा टेस्ट में जिसमें एक मिरकल होते हुए देखा हम लोगने क्योंकि कोई भी विश्वास नहीं कर सकता था जब इनलेंड 67 रंस पर आलाउट हो रहा उसके बाद कोई भी नहीं सोच सकता था कि इनलेंड जो है चौते इनिंस में रिकॉर्ड 312 रंड चेस्ट कर और उसमें जो सबसे बड़ा कॉंट्रिबूशन रहा वो था वन आफ दा बेस्ट आल राउंडर्स इन वर्ल्ड क्रिकेट या फिर आप कहसते हैं तब बेस्ट आल राउंडर इन वर्ल्ड क्रिकेट बेंजमिन एंड्रिव स्टोप्स बहुत ही कमाल की बल्लेवाजी की बें स्टोप्स ने 135 नॉट आउट और लास्ट विकेट के लिए उन्होंने लीच के साथ मिलके 76 जोड़े जिसके बाद इनलेंड ने ऑस्टेलिया को एक विकेट से हराया उसके अलावा जो इनलेंड के कैप्टेन है जो रूट उन्होंने भी बहुत अच्छा हाफ सेंचुरी ब सिरीज एलाइव है तीन मैचस के बाद जो स्कोल लाइन है वो है 1-1 तो भी टेस्स सिरीज एलाइव है दो टेस्ट मैचस बचे हैं देखना हो रहा कि कौन सी टीम यह एशस टेस्स जीते रही क्या ऑस्टेलिया रीटेंड करे रहे एशस या फिर इस बार इनलेंड अपने घ जरूर पता है और वीडियो देखनेटली बहुत बहुत चुट्री अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दिजिए और चैनल तो भी सब्स्राइब कर दिजिए ऐसी और भी इंट्रेस्टिन और इंफरमेटिव वीडियो उस टेलिए